Hello friends, SG knitting and crafts पर आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, ये ये जो हम Eddy Vali Socks बना रहे हैं, आज इसका थर्ड पार्ट और लास्ट पार्ट है। तो पहले मैंने फर्स्ट और सेकंड video में आपको पूरा बता दिया था कि कैसे सॉक्स बनानी है। जिन्होंने नहीं देखा फ्रेंड्स, वो मेरे चैनल पर देख सकते हैं। इसका लिंक मैं इसी video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो ये एड़ी हमने एड़ी तक बना लिया था सेकंड पार्ट में, दोनों आपको मैंने डिटेल से अच्छी तरह से ये बता दिया था एड़ी कैसे बनानी है लेफ्ट और राइट पैर की। तो आगे जो हम बनाएंगे वो फ्रेंड्स आपको ये बता देती हूँ, दोनों पैर की सेम ही सॉक्स बनेगी। जहाँ से एड़ी के बाद जो स्टार्ट होगा दोनों पैर का आपने सेम ही बनाना है। तो आपको मैं ये लेफ्ट वाले पैर की सॉक्स आगे कैसे बनानी ये बता देती हूँ। यही आपने सेम राइट वाले पैर की बनानी है। तो ये राइट वाला जो ये सॉक्स का पीस है ये इसको उठा देती हूँ, तो लेफ्ट वाले मैं आपको बताती हूँ। तो अभी मैंने जहाँ जी 42 सिलाइयाँ निकाल ली है। जी आपने देखना होता कि आपका पैर का साइज कितना है। जी आपको डम्मी पर मैं समझा देती हूँ कैसे आपने मापना है। जब आपका जी टांग का एंकल जहाँ जे वाला जहाँ जे, तो आपका थंब तक कितना आता है, जी साढ़े चार है। डम्मी पाँच और छः नंबर के पैर की है जी, साढ़े चार इंच आता है ऐसे। तो इसमें भी मैंने लगभग साढ़े चार के करीब थोड़ा सा जी स्ट्रेच होता, तो जैसे साढ़े चार डम्मी पर आया आपने थोड़ा सा कम रखना है, दो चार सिलाई, क्योंकि खींच के ये बूल होती जो खींचती है ऐसे स्ट्रेच होती है। तो 42 डाला नॉर्मल ये बूल है। अगर आप मोटी बूल नौ नंबर पर बना रहे हो तो आप 40 सिलाइयाँ ही बना सकते हो। तो अभी आगे हम जहाँ ये फिंगर्स वाला पार्ट बनाएंगे तो अंगूठे वाला, तो हमारे पास ये जो फंदे हैं 50 हमने 2 फंदे लिए थे सॉक्स में, तो 52 फंदे हैं। तो 9 फंदे मैं जहाँ ये इधर रखूँगी, 9 फंदे इधर अंगूठे में रखूँगी, बीच में जो हमारे 34 फंदे बचते हैं उन उनमें मैं फिंगर्स वाला पार्ट बनाऊंगी। अब फ्रेंड्स मैं जहाँ से बुनती जाऊंगी, 9 फंदे इधर मैं रखूंगी, अंगूठे के 9 फंदे इधर, लेकिन ये मैं बुनते बुनते लास्ट के 9 फंदे रहने तक जहाँ बुनूंगी, फिर टर्न करके जहाँ 9 फंदे तक आऊंगी। 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 जी जहाँ हमारी जो फली बनेगी। अब 16 फंदे इधर, 16 इधर, इधर बीच में एक जे 33 डाल लेते हैं। ये दो फंदे ऐसे सिलाई में सीधे कर लेंगे और इसको ऐसे वापस डाल के 3 का एक बनाएंगे। ये एक फंदा मैंने सोलहवां इधर का लिया, एक फंदा इधर का, 3 का एक बनाएंगे ऐसे।
ये मैंने उल्टी सिलाई बना ली, तो ये जो नौ फंदे इसको ऐसे ही रहने देना सिलाई में, इसको नहीं बनाना। अब आपको फिर एक बार बता देती हूँ बीच में तीन का एक कैसे करना है, तो आपने ऐसे ही करते जाना है। दो सिलाई मेरी तीन का एक बनाया, दो सिलाई कंप्लीट होगी। ऐसे ही ऊपर मैं सोलह सिलाई बनाऊंगी, टोटल अठारह या सोलह सिलाई बनाऊंगी। पहले ऐसे बुन लेते हैं, जहाँ ये हमने तीन का एक बनाया था, ये फली सी दिख रही, एक फंदा रहने तक आपने बना लेना। अभी ये फली वाला जो बीच का फंदा जो तीन का एक बनाया था, इस फंदे को और ये एक फंदा इधर की सिलाई का, दो फंदे को पहले सिलाई में सीधा करेंगे, क्योंकि फली वाला फंदा हमारा ये ऊपर आ गया। तो अब ए, एक फंदा इधर का लेंगे, तीन का एक बनाएंगे, ऐसे ऐसे। तो ये ऐसे फली आपकी बनती जाएगी। आगे जितने फंदे हैं आपको उसके सीधा बुन लेना, उल्टी साइड आपने उल्टे ही बनाना है। ऐसे ही फ्रेंड्स मैं सीधी साइड जब आऊंगी तो जहाँ ये जो हमारी फली बन रही है चेन, जहाँ हम दोनों साइड का एक एक फंदा लेके तीन का एक बनाऊंगी और उल्टी सिलाई उल्टी सिलाई ही बनाऊंगी। ये मैं तीन का एक बीच में बनाती गई तो सोलह सिलाई मैं बना ली है। तो अभी मेरी सिलाई में अठारह उन्नीस फंदे हैं, तो अभी मैं इतना ही बनाऊंगी, अठारह सिलाई कंप्लीट होगी। अब इन फंदों को वाइंड ऑफ करूंगी। तो पहले जी जो हम चेन बना रहे जहाँ तक जी मैं इसको सीधा बुन लेती हूँ, हाफ हाफ फंदे हम कर लेंगे, चेन तक बुन लेंगे जो तीन का एक हम बना रहे हैं। ऐसे जी चेन तक मैं आ गई, चेन वाला फंदा मैंने बुन लिया। अब सीधी साइड अंदर करूंगी, उल्टी साइड बाहर, ऐसे कर लूंगी। अब हमने क्या करना है, इनको वाइंड ऑफ करना है। जहाँ एक सिलाई मैं और लूंगी तो अब हम वाइंड ऑफ करेंगे। चेन वाला फंदा जो ये बुना इसको पहले इस सिलाई में डाल लेते हैं। अब पीछे वाली सिलाई का एक फंदा लेंगे, एक फंदा हम आगे वाली सिलाई का लेंगे, इनको दो का एक बना देंगे ऐसे। अब पीछे ये वाला फंदा जो पीछे वाला इसके ऊपर ऐसे हमने निकालना है ऐसे। फिर दोबारा फिर ऐसे फिर दोबारा करेंगे जी रिपीट, पीछे वाला फंदा और आगे वाली सिलाई का फंदा लेके दो का एक बनाएंगे ऐसे। पीछे वाला फंदा ऊपर से इसके निकाल देंगे ऐसे। ऐसे ही आपने वाइंड ऑफ करना है। ये मैंने सब फंदों को वाइंड ऑफ कर दिया और धागा थोड़ा सा एक्स्ट्रा छोड़ दिया जहां सिलाई में काम आएगा। तो अभी हमारे ये नौ फंदे जो हमने आगे रखे, नौ फंदे ये पीछे रखे, तो जहां हम इसको ऐसे करेंगे, ये जो हमने फिंगर्स वाला पार्ट बनाया, इधर से नहीं बनाएँगे, बाहर की तरफ बनाएँगे। ये सॉक्स की ऐसे बाहर की तरफ, जहाँ ये ऐसे दो सिलाई में ऐसे इधर सिलाई का मुंह इधर कर लेंगे। तो जहाँ मैंने ये थ्रेड लगा लिया ग्रे कलर का, कुछ मैंने एक्स्ट्रा ये गांठ लगा के एक्स्ट्रा रख लिया, जहाँ सिलाई में काम आ जाएगा जब हम सॉक्स की सिलाई करेंगे। तो अब क्या करना है, नौ फंदे ये पीछे वाली सिलाई के, नौ फंदे आगे वाली सिलाई में। पीछे वाली सिलाई के जो फंदे हैं उसको नहीं बुनना है, आगे वाले जो फंदे हैं उनको हमने बुनना है। जी जी आपने ध्यान रखना है। अगर आपने ये पीछे वाला फंदा बुन लिया तो आपका बीच वाली जो अंगूठा जुड़ जाएगा, क्योंकि हम ये जहाँ सिलाई नहीं करेंगे, ये हम जो ग्लव्स बनाते हैं फिंगर्स वाली ग्लव्स, ऐसे ही हम थंब बनाएंगे बिना सिलाई वाला। तो देख लीजिए कैसे बनेगा। ये मैंने तीसरी सिलाई ले ली है। ये इधर अपनी तो तरफ सिलाई है, इसका एक फंदा पहले हम इसको बुन लेते हैं, तो बुनेंगे जो हमारी तरफ सिलाई है इसको उल्टा बुन लिया। और बैक वाली सिलाई का फंदा हमने ऐसे ही ले लेना, ऐसे बिना बुने हुए इसको। आगे वाली सिलाई का आपने बुनना है ऐसे, पीछे वाली सिलाई का बिना बुने हुए उतार लेना है, आगे वाली सिलाई का बुनना है ऐसे, बैक वाली सिलाई का ऐसे ले लेना, आगे वाली सिलाई का बुनेंगे, बैक वाली सिलाई का नहीं बुनना आपने। एक एक फंदा टर्न वाइज आपने लेते जाना, आगे वाले का बुनना है और उसके बाद बैक वाले का लेना है, फिर आगे वाला बुनना है। ये आपने ध्यान रखना है, बैक वाला लेना है फिर आगे वाला ये बुनना है, आगे वाला जो फंदा बैक वाला लेंगे ऐसे, आगे वाला बुनेंगे, बैक वाला लेंगे, बैक की सिलाई का जो फंदा आगे वाला बुनेंगे, लास्ट का बैक वाला फंदा हमारा आया जो हमने ऐसे उतार लिया। आपने इस बात का ध्यान रखना है, जो आपका लास्ट वाला फंदा आया है, ये मेरा बैक वाला आया तो मैंने नहीं बुना, अब इस सिलाई को टर्न करना है तो जहां आपने इस फंदे को बुनना है, जब आपने अगली सिलाई स्टार्ट करनी है नेक्स्ट, जो फंदा आपने नहीं बुना, लास्ट आपका नहीं बुना, तो अब इसकी तरफ आपने बुनना है, ये बुनना है, तभी आपका जो साइड से जुड़ता हुआ बन-, बनेगा। अभी ये बुन लिया, अब ये नहीं बुनना, ऐसे ये बैक वाला, ये आगे वाला बुनना है। ये आपको पता चल जाएगा बुनते, ये हमारा अभी अंगूठा जुड़ नहीं रहा, ये आप बीच में ये हमारा खुला है, जुड़ नहीं रहा, ये बैक वाला नहीं बुनना, आगे वाला बुनना, बैक वाला नहीं बुनना, आगे वाला ये आपको जब बनाओगे ना आपको पता चल जाएगा ऐसे।
ऐसे। अगर अभी जहाँ आपको नहीं पता चल रहा तो आप जो मैंने फर्स्ट सिलाई बताई आप उसको वीडियो बैक करके देख सकते हो, वीडियो को पीछे करके मैंने कैसे बताया है। क्योंकि आपका अगर जे वाला फंदा आपने शुरू से सही बना लिया तो आपकी जे पूरी सिलाई, सारी सिलाई जो सही जाएगी, तो इसलिए आप बैक वीडियो करके भी देख सकते हो। ठीक है, जे हमने बैक वाला ये नहीं बुना, आगे वाला ये बुना, लास्ट में बैक वाला फिर हमारा फंदा बिना बुने आया। अब सिलाई को टर्न कर लेना है, यही आपने सिलाई रिपीट करते जाना है। लास्ट में हमने नहीं बुना था, अब इधर से बुनना है ऐसे, तभी हमारा साइड से जुड़ता जाएगा, बीच में हमारा थंब बनता जाएगा ऐसे। ऐसे ही आपने अठारह सिलाई बनानी है। ये मैंने अठारह सिलाई बना ली। तो अब हमने क्या करना है, धागा मैंने काट दिया थोड़ा, जी सिलाई जी सुई में डाल दिया। तो अब इसको बंद कैसे करना, आप ध्यान से देखिए। जी जो आगे वाला फंदा है इसको सिलाई में डालेंगे ऐसे, पीछे वाला फंदा छोड़ देंगे। एक फंदा डालना है, एक छोड़ना है। पीछे वाला जो हम नहीं बुनते उसको छोड़ देना है, जो बुनते थे उसको सुई में डाल देना ऐसे। ऐसे। इसको अब आधे फंदे हमारे ये सुई में डाल गए तो ऐसे ये अंदर से ओपन होगा हमारा ऐसे। तो अभी जे वाले फंदे भी हम सुई में डाल लेते हैं जो इधर की साइड ऐसे एक एक करके आपने ये फंदे भी आपने ऐसे डाल लेने हैं। ऐसे। एक बार और आप डालना चाहते हो तो डाल सकते हो, पक्का कर सकते हो ऐसे। उसके बाद इसको टाइट से खींच देना है। सीधी साइड थोड़ा देख भी सकते हो, सेट हो गया। देखो राउंड सा ये बन गया, सेट हो गया पूरा। अब ऊपर से इसको थोड़ा पक्का कर देते हैं हम ऐसे।
फिंगर्स वाला पार्ट जी ये थंब बन गया है। थंब की तो हमें सिलाई करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारा ऐसे रेडी हो गया। इधर से हम सिलाई करेंगे। तो अब हमारी सॉक्स तो तैयार होगी, अब सिलाई रह गई है। तो सिलाई कैसे करनी है, कहाँ से करनी है जी बता देती हूँ। पहले सारी सॉक्स को हम उल्टा कर लेते हैं। ऐसे जहाँ से सिलाई ये करनी है, ये धागा हमने रखा था, ये फिंगर्स वाला पार्ट इतनी सी सिलाई, अंगूठे में हमारी सिलाई नहीं आएगी। तो अंगूठे में जहाँ मैंने धागा ये छोड़ा था, ये सुई में डाल लिया, तो ये मैं ऐसे जहाँ से करती जाऊंगी, ग्रे तक करूंगी। ये जो मैंने ग्रे कलर तक ये बनाई सॉक्स, उसके बाद ऊपर जहाँ से हमने बॉर्डर बनाया, बॉर्डर से लेके ये जो डिज़ाइन डाला, जो लेग के ऊपर ये सॉक्स बनी है, इतनी फिर मैं जे वाले कलर से जहाँ से कर दूंगी सिलाई। तो ये ग्रे कलर की जहाँ से स्टार्ट करते हैं, ये आपको थोड़ा बता देती हूँ। तो आपने ऐसी ही ये सिलाई करनी है, सीधी बस ये सॉक्स की सिलाई है, एक ही सिलाई आएगी, एक आपकी वो फिंगर्स में आएगी। जहाँ से आपने थोड़ा ऐसे ये थंब स्टार्ट हुआ था, ऐसे थोड़ा सा इसको टांका लेके पहले कर लेना है, ये जहाँ से थोड़ा अच्छी तरह से सफाई से ये बने। उसके बाद फिर आगे तो चेन ये स्टार्ट हो गई है, तो चेन से करते जाएंगे ऐसे, एक चेन इधर की लेंगे, एक इधर की लेंगे, तो ऐसे ही ये आपने करते जाना है। तो जी मैं ऐसे ही सारी सॉक्स में पूरा जहाँ तक बॉर्डर तक सिलाई करती जाऊंगी। जी फ्रेंड्स, मैंने जहाँ से सिलाई कंप्लीट कर ली, सॉक्स हमारी रेडी होगी। तो ये एड़ी देखो कितनी परफेक्ट बन के आई है, ये ऐसे बहुत ही बढ़िया बनी है जी सॉक्स। पाँच नंबर पैर के लिए जी है, बहुत ही परफेक्ट है। आपको जी मैं डमी में दिखा देती हूँ डाल के कैसी लगती है। ये मैंने बची हुई वूल से ही बनाई है।
बहुत ही परफेक्ट इसकी एड़ी बन के आई है। जिनका पाँच नंबर का पैर है उनके लिए बहुत ही ये परफेक्ट सॉक्स बनी है। ऐसे देख लीजिए आप, बहुत ही परफेक्ट बनी है। इतने 52 फंदों में फ्रेंड्स अगर आप नौ नंबर की सिलाई पर बनाओगे, जैसे थोड़ी मोटी वूल में जे मैंने बनाई है तो जे मेरी छः नंबर के लिए बनी है, छः नंबर और सात नंबर के भी आ जाएगी। नौ नंबर पर मैंने 52 फंदों से जे बनाई है, तो इसलिए जे आपने ध्यान में रखना है कौन सी वूल लेके कैसी आप सॉक्स बना रहे हो, तो किस नंबर के पैर के लिए बना रहे हो, कितने फंदे डालने हैं ऐसे। तो ये ऐसे दोनों बन गई है, कितनी प्यारी बनी है। आप भी ऐसे बची हुई वूल से या अपनी पसंद के कलर लगा के या सिंगल कलर से जो भी आपकी इच्छा है बना सकते हो। तो फ्रेंड्स ये आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। ऐसे ही नई वीडियो मिलेंगे। Thank you.